चंद्रयान एक के निदेशक m अन्नादुराई ने कहा कि चंद्रमा की सतह पर मौजूद बाधाएं लैंडर विक्रम को सिग्नल प्राप्त करने से रोक रही हैं। एक न्यूज एजेंसी को अन्नादुराई ने बताया, हमने लैंडर का चांद की सतह पर पता लगा लिया है, अब हमें इसके साथ संपर्क स्थापित करना होगा। जिस जगह पर लैंडर उतरा है वह सॉफ्ट लैंडिंग के लिए अनुकूल नहीं है। वहां कुछ बाधाएं हो सकती है जो कि हमें उससे संपर्क स्थापित करने में रोक सकती है। जी हाँ, साथ ही उन्होंने कहा, पहले चंद्रयान के ऑर्बिटर ने संपर्क साधने के लिए लैंडर की तरफ सिग्नल भेजे, लेकिन मौजूदा हाल में यह देखना होगा कि वो सिग्नल पकड़ पाता है या नहीं। ऑर्बिटर और लैंडर के बीच हमेशा दो तरफा संचार होता है, लेकिन हम एक तरफा संवाद करने का प्रयास कर सकते हैं। हालांकि उन्होंने कहा कि संचार पाँच से दस मिनट से अधिक के लिए नहीं होगा। इसके अलावा उन्होंने कहा, यह एक मुश्किल स्थिति है, लेकिन हमारे वैज्ञानिक इसे संभालने में काफी सक्षम हैं। वहीं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन chandrayaan 2 के लैंडर विक्रम से संपर्क बहाल करने की कोशिश जारी रखे हुए हैं, लेकिन विशेषज्ञों ने कहा है कि समय निकलता जा रहा है और संपर्क बहाल होने की संभावना कम होती जा रही है। इसरो के प्रमुख k sivan ने शनिवार को कहा कि अंतरिक्ष एजेंसी चौदह दिनों तक लैंडर से संपर्क बहाल करने की कोशिश करेगी। तो दोस्तों, ये थी अब तक की अपडेट्स। आगे की जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और अगर आपको ये न्यूज़ पसंद आई तो लाइक और शेयर करें, साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं।